हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों अगर आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको श्रवण कुमार का चरित्र चित्रण याद करना पड़ा ना, तो दोबारा आकर के वीडियो को डिसलाइक करके चले जाना, ये मेरी गारंटी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको श्रवण कुमार का चरित्र चित्रण इस तरीके से लिखना बताने वाला हूं कि आप अगर बोर्ड एग्जाम में लिख देते हैं तो आपका एक भी नंबर कटने वाला नहीं है, प्लस आपको रटने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो को अंत तक देखिएगा। जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ सेम ऐसे ही बोर्ड एग्जाम में आपको लिखना है। ठीक है, तो क्या करना है, अगर बोर्ड एग्जाम में आपके श्रवण कुमार खण्डकाव्य आता है और उसके आधार पर आपसे चरित्र चित्रण पूछा जाता है श्रवण कुमार का, ठीक है, तो कैसे लिखेंगे, एकदम आसान तरीका बताने वाला हूँ। ठीक है, तो दोस्तों चरित्र चित्रण लिखने के लिए सबसे पहले आपको ऐसे ही बोर्ड एग्जाम में हेडिंग डाल देना है, श्रवण कुमार का चरित्र चित्रण। उसके बाद कैसे लिखेंगे, श्रवण कुमार खण्डकाव्य के आधार पर श्रवण कुमार की चारित्रिक विशेषताएं इस प्रकार हैं, इतना आपको लिखना है। ठीक है, श्रवण कुमार खण्डकाव्य के आधार पर श्रवण कुमार की चारित्रिक विशेषताएं इस प्रकार हैं। तो चलिए मैं लिखता हूं। तो दोस्तों मैंने लिख दिया है। इसके बाद हमें क्या करना है, स्व अपने से हेडिंग जनरेट करेंगे। ठीक है, अपने आप यहाँ पर हम कुछ हेडिंग्स को जनरेट करेंगे। अब हेडिंग्स को जनरेट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो श्रवण कुमार की मुख्य विशेषता है, अपने से कुछ विशेषताएं समझेंगे उनके गुणों के आधार पर। ठीक है, थोड़ी बहुत बेसिक जानकारी यहाँ पर डालेंगे और बाकी अपने से बना बना करके हम लिखेंगे ताकि हमें रटने की कोई ज़रूरत ना पड़े। तो यहाँ पर अब हम कुछ हेडिंग्स डालेंगे, जैसे मान लेते हैं कि श्रवण कुमार अपने माता पिता का परम भक्त थे। ठीक है, श्रवण कुमार अपने माता पिता के परम भक्त थे, वो उनकी बहुत ज़्यादा सेवा करते थे। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहली हेडिंग डाल सकते हैं मातृ पितृ भक्त। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, हेडिंग डालते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों मैंने हेडिंग डाल दिया है मातृ पितृ भक्त। ऐसे ही आपको भी बोर्ड एग्जाम में डालना है। इसके बाद हम इसमें क्या लिख सकते हैं, देखिए सबसे पहले तो लिखेंगे कि श्रवण कुमार अपने माता पिता के परम भक्त थे। ठीक है, श्रवण कुमार अपने माता पिता के परम भक्त थे, ये लगभग सभी लोग जानते हैं। उसके बाद हम क्या क्या चीज़ें लिखेंगे, जैसे कि वह अपने माता पिता की हर बातों को मानते थे और उनकी बहुत ही ज़्यादा सेवा करते थे। ठीक है, वो उनको कांवड़ में बिठा करके तीर्थ यात्रा कराने ले जाते हैं। ठीक है, तीर्थ यात्रा कराने ले जाते हैं, इससे उनके माता पितृ भक्त होने का प्रमाण हमको मिलता है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें हम इस हेडिंग के अंतर्गत लिखेंगे। बोर्ड एग्जाम में इतना ही लिखेंगे तब भी आपकी तीन चार लाइन भर जाएगी। तो चलिए देखिए मैं इतना लिखता हूँ। तो दोस्तों इस हेडिंग के अंतर्गत हम बस इतना ही लिखेंगे। आप देख सकते हैं इतना ही लिखने में हमारी इतनी लाइनें भर गई हैं। फिर हमें न्यूनतम पाँच हेडिंग करनी है। ठीक है, पाँच से कम हेडिंग नहीं करेंगे, तो पाँच हेडिंग तक हमें बनाना है। तो इतना बहुत ज़्यादा काफ़ी है। जब हम पाँच हेडिंग्स लिख देंगे ना तो आराम से हमारे एक दो पेज भर जाएंगे। ठीक है, इतना हमने लिख दिया। उसके बाद अगली हेडिंग हम क्या बना सकते हैं, वो अपने माता पिता के भक्त थे, वो तो उनको ले गए, उनकी सेवा कराए, ठीक है, वहाँ पर तीर्थ यात्रा कराने ले गए, ठीक है, तो उनसे उनकी मातृ पितृ भक्ति का प्रमाण हमको मिलता है। दूसरी हेडिंग हम क्या डालेंगे यहाँ पर, जैसे मान लेते हैं कि वो वीर थे, वीर थे तभी तो उनको ले गए, ठीक है, साहसी थे, उनके अंदर साहस था, वह अकेले डरे नहीं बिल्कुल, ठीक है, और उनको अकेले दम पर वो क्या कर गए, ले करके गए उनको, ठीक है, दोनों लोगों को। तो इससे उनके वीर एवं साहसी होने का भी प्रमाण मिलता है। मेन हमें उनके चरित्र की विशेषताएं लिखनी है। तो दूसरी हेडिंग हम क्या डाल सकते हैं, वीर एवं साहसी। तो ऐसे ही आपको भी बोर्ड एग्जाम में बना करके लिखना है, रटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो अगली हेडिंग हम यहाँ पर डाल देते हैं वीर एवं साहसी। तो दोस्तों हमने डाल दिया है हेडिंग वीर एवं साहसी, ठीक है। तो इसको कैसे लिखेंगे, देखिए इसको लिखने के लिए इसमें हम क्या-क्या चीज़ें लिख सकते हैं। जैसे सर्वप्रथम तो इसका थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन देंगे कि श्रवण कुमार एक बहुत ही वीर एवं साहसी पुत्र थे, ठीक है। श्रवण कुमार एक बहुत ही वीर एवं साहसी पुत्र थे, ठीक है, इतना तो हमने लिख दिया। उसके बाद उनके और वीरता एवं साहसी होने का गुण क्या मिलता है कि वह अपने माता-पिता को तीर्थ यात्रा कराने ले जाने में अकेले बिल्कुल भी नहीं डरते हैं, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं डरते हैं, और उनके अंदर साहस होता है कि वो उनको ले जा करके उनकी तीर्थ यात्रा करवाते हैं, ठीक है। तो इससे उनके वीर एवं साहसी होने का प्रमाण यहाँ पर मिलता है, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ें बना बना करके आपको लिखना है। जैसे देखिए वह जंगल में उनको ले गए, अनेक रास्ताओं से ले करके गए, ठीक है, कई प्रकार के कष्ट सहे, कई यातनाएं सहे, लेकिन वो वीर थे तभी तो उनको कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है। तो ऐसे आप बना बना करके कई चीज़ें यहाँ पर कंबाइन कर करके इसको बहुत ही ज़्यादा बना बना सकते हो, लेकिन यहाँ पर जितना मैं बता रहा हूँ बस आपको ऐसे ही बनाना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर लिख दिया कि श्रवण कुमार एक वीर एवं साहसी पुत्र थे, वह अपने माता-पिता की तीर्थ यात्रा करवाने में तनिक भी नहीं डरते हैं और अकेले उनको तीर्थ यात्रा करवाने ले जाते हैं, इससे उनकी वीरता का प्रमाण मिलता है। तो ऐसे यहाँ पर हम सेकेंड हेडिंग बना सकते हैं। अब यहाँ पर हम तीसरी हेडिंग क्या बना सकते हैं, आज्ञाकारी। अब क्यों? क्योंकि वो अपने माता-पिता के कहने पर जल लेने जाते हैं, ठीक है, तो उनकी आज्ञा का पालन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, तीसरी हेडिंग आज्ञाकारी, ठीक है। तो आज्ञाकारी हेडिंग आप लोग लिख दीजिएगा। तो चलिए मैं लिख देता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने आज्ञाकारी हेडिंग डाल दिया है। अब इसमें हम क्या-क्या चीज़ें बना करके लिख सकते हैं। जैसे आज्ञाकारी होने में तो सबसे पहले बस इतना ही लिखेंगे कि श्रवण कुमार एक बहुत ही मतलब श्रवण कुमार अपने माता-पिता के परम आज्ञाकारी पुत्र थे, ठीक है। वो उनकी हर आज्ञा का पालन करते थे, वो उनकी हर एक बात को मानते थे, ठीक है। तो इतना तो लिख देंगे, प्लस साथ में क्या लिखेंगे, प्रमाण इसका क्या देंगे कि वह अपने माता-पिता के कहने पर तालाब जल लेने जाते हैं, इससे उनके आज्ञाकारी होने का प्रमाण हमको मिलता है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने आज्ञाकारी हेडिंग के अंतर्गत इतना लिख दिया है। जैसे देखिए, श्रवण कुमार एक आज्ञाकारी पुरुष थे। वह अपने माता-पिता की हर आज्ञा का पालन करते हैं। माता-पिता के कहने पर वह जल लेने जाते हैं, इससे उनके आज्ञाकारी होने का प्रमाण मिलता है। ठीक है, इतना हम लिख देंगे यहाँ पर। अब देखिए, आप देख सकते हैं कि हमने मात्र अभी तीन हेडिंग ही बनाई है और इतने में ही हमारा पेज जो है एक पेज फुल हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। और एक भी चीज़ है, हमने अभी तक कोई भी रटी हुई चीज़ का एक भी इस्तेमाल यहाँ पर नहीं किया है, मात्र अपने दिमाग से इसको बना बना करके हम यहाँ पर लिख रहे हैं। ठीक है, अब चौथी हेडिंग हम क्या बना सकते हैं, आप लोग दिमाग लगाइए, एकदम इजी चरित्र चित्रण है। हम नेक्स्ट पेज पर आ जाते हैं। ठीक है, तो हम नेक्स्ट पेज पर आ चुके हैं और यहाँ पर देखिए हम हेडिंग क्या बना सकते हैं, चौथी हेडिंग। जैसे देखिए, वो तालाब गए जल लेने, तो वहाँ पर क्या हुआ, दशरथ ने जब उनको बाण मार दिया तो उनकी मृत्यु हो जाती है, तो इससे उनके बलिदानी होने का प्रमाण भी यहाँ पर मिलता है। तो यहाँ पर हम हेडिंग बलिदानी भी डाल सकते हैं। ठीक है, तो अगली हेडिंग यहाँ पर हम बलिदानी डाल देंगे। ठीक है, तो चलिए डालते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमने बलिदानी हेडिंग डाल दिया है। ठीक है, अब बलिदानी हेडिंग हमने डाल दिया है, इसके अंतर्गत हम वही चीज़ें लिखेंगे, जैसे कि वह तालाब जल लेने गए। ठीक है, वहाँ पर दशरथ के द्वारा बाण मारने पर उनकी मृत्यु हो जाती है, परंतु वो तनिक भी नहीं घबराते हैं। ठीक है, इससे उनके बलिदानी होने का प्रमाण मिलता है। ठीक है, तो इस प्रकार यहाँ पर हम लिख देते हैं। चलिए लिखते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने बलिदानी हेडिंग के अंतर्गत इतनी चीज़ें लिख दी हैं। तो आप देखिए, श्रवण कुमार बलिदानी पुरुष थे। तालाब जल लेने जाने पर वहाँ पर दशरथ द्वारा बाण मारने पर वह तनिक भी नहीं घबराते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है, इससे उनके बलिदानी होने का प्रमाण मिलता है। ठीक है, बलिदानी हेडिंग हमने डाल दिया। अब हम यहाँ पर देखिए, चरित्र चित्रण चाहे जब भी लिखें, लास्ट में एक हेडिंग हमें अपने से बनानी होती है और वो होती है निष्कर्ष। ठीक है, तो निष्कर्ष हेडिंग बनाना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए हम यहाँ पर निष्कर्ष हेडिंग लिख देते हैं। ठीक है, अब इसमें हम क्या करेंगे, श्रवण कुमार की जो सारी विशेषताएं हैं, ठीक है, श्रवण कुमार के जो मुख्यतः हमने अभी तक यहाँ पर वर्णन किया है, उन सब का यहाँ पर हम इकट्ठा वर्णन कर देंगे। जैसे देखिए कैसे यहाँ पर लिखेंगे कि इस प्रकार हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि श्रवण कुमार अपने माता-पिता के परम भक्त, आज्ञाकारी, बलिदानी एवं एक बहुत ही वीर एवं साहसी पुरुष थे। ठीक है, इतना यहाँ पर हम लिखेंगे, चाहे जो चरित्र चित्रण लिखें उनकी सभी विशेषताओं को निष्कर्ष हेडिंग में समेट करके हमको लिखना है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर लिखते हैं।
तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर लिख दिया कि इस प्रकार हम कह सकते हैं कि श्रवण कुमार एक आज्ञाकारी, बलिदानी, वीर एवं साहसी पुत्र होने के साथ-साथ अपने माता-पिता के परम भक्त हैं। तो इस प्रकार से बोर्ड एग्जाम में आपको चरित्र चित्रण लिखना है। और आज की इस वीडियो को देखने के बाद अब आपको एक भी रटने की ज़रूरत नहीं है, आप इसी तरीके से अच्छे से इसको लिख पाएंगे। बस बोर्ड एग्जाम के एक दिन पहले इस वीडियो को फिर से देख लीजिएगा, इसे डाउनलोड करके रख लीजिए, ठीक है। और इसके प्रत्येक पोर्शन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए अगर आप इतना बोर्ड एग्जाम में लिखते हैं तब आपका एक भी नंबर कटने वाला नहीं है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मैंने यहाँ पर आपको बता दिया है। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर लगभग डेढ़ पेज के आसपास चरित्र चित्रण आपको लिख करके दिखाया और बिना रटे हुए एकदम ईजी तरीके से आपको बताया हूँ, ठीक है। और एग्जामिनर इसे अच्छे तरीके से समझ पाएगा और आपका एक भी नंबर कटने वाला नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि रोजाना की ऐसी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचेगी। मिलेंगे आपके साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।